मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम जो विषय पढ़ेंगे वो है माटी की मूरतें और इसके रचयिता हैं रामवृक्ष बेनीपुरी। वैसे तो इसमें बहुत सारे कैरेक्टर हैं, लेकिन आज हम जिस कैरेक्टर के बारे में पढ़ेंगे, जिसका रेखाचित्र आज हम पढ़ेंगे, वो है सुभान खां। बच्चों, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक शेयर कीजिए और आप मुझे Whatsapp, Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो देखिए बच्चों, जो सुभान खां थे वो एक मुस्लिम समुदाय के व्यक्ति थे और बहुत ही नेक दिल इंसान थे। इन्हें सारे लोग सुभान दादा के नाम से बुलाते थे। ये एक राजमिस्त्री थे। इनमें हिंदू और मुसलमान एकता की बहुत चाहत थी। जब लेखक बालक थे, यानी कि वो उनके बचपन में, तब वे सुभान दादा को, सुभान खां को दादा कहकर बुलाया करते थे। तो एक बार सुभान खां लेखक के घर आते हैं और लेखक उस समय बालक अवस्था में होते हैं, यानी कि उनके बचपन की कहानी अपने बारे में बताते हैं। तो लेखक को वे बाहर घुमाने के लिए ले जाते हैं। जब लेखक अपनी नन्ही उंगलियों को उनकी दाढ़ी में घुमाने लगते हैं और उंगलियों से घुमाते घुमाते उनसे प्रश्न पूछते हैं। वो उनसे पूछते हैं कि दादा, क्या आपने, आपके जो अल्लाह हैं वो पश्चिम में रहते हैं? तब वे जवाब देते हैं, नहीं बबुआ, अल्लाह तो पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण सभी दिशाओं में रहते हैं। तब बालक लेखक से, तब बालक लेखक जो है वो फिर से उनसे प्रश्न पूछता है कि आप पश्चिम में मुंह करके ही क्यों नमाज पढ़ते हैं? तब सुभान दादा उन्हें जवाब देते हैं कि पश्चिम की ओर के जो मुल्क हैं उनमें अल्लाह के रसूल आए थे, वहाँ रसूल आए थे, वहाँ हमारे तीर्थ हैं, उन्हीं तीर्थों की ओर मुंह करके अल्लाह को याद करते हैं। लेखक फिर से उनसे प्रश्न पूछते हैं कि ये तीर्थ कितनी दूर हैं? सुभान खां उन्हें जवाब देते हैं कि ये बहुत दूर हैं, जहाँ सूरज देवता डूबते हैं, इतनी दूर हमारे ये तीर्थ हैं। फिर से लेखक उनसे प्रश्न पूछते हैं कि क्या आप वहाँ पर कभी गए हैं? यह सुनकर सुभान दादा की आंखों में पानी आ जाता है और दबी हुई आवाज़ में वो बोलते हैं कि वहाँ जाने में बहुत खर्चा आता है बबुआ, अब इस बुढ़ापे में मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ कि कुछ पैसे बचा पाऊँ और तीर्थ के लिए मैं जा पाऊँ। लेखक फिर से उनसे कहते हैं कि दादा, आप मेरे मामा से कर्ज क्यों नहीं ले लेते? क्या आप वहाँ से मेरे लिए खजूर छुहारे लाएंगे? इस पर सुभान दादा मुस्कुराते हैं और बालक लेखक को जाकर खेलने के लिए कह देते हैं, यानी कि उनको कंधे पर जो लेखक, बालक लेखक बैठे होते हैं उन्हें कंधे से उतारते हैं और उन्हें खेलने के लिए कह देते हैं। सुभान दादा एक अच्छे राजमिस्त्री तो थे ही, तो वे आ, हमेशा सिर पर एक दुपलिया टोपी पहने रहते थे, यानी कि उनकी जो लुक्स थी, उनका जो रेखा चित्र था वो पूरी तरह से मुस्लिम झलक मारता था। यहाँ पर लेखक कहते हैं कि मेरे बचपन में मुझे उनकी दाढ़ी बहुत सबसे अधिक भाती थी। नमाज के कुछ वक्त जब वो कमर में धारीदार लुंगी, शरीर पर सादा कुर्ता, घुटने टेक, दोनों हाथे दोनों हाथों को छाती से जरा ऊपर उठा, आधी आंखें मूंद कर जब वह कुछ मंत्र सा पढ़ने लगते थे तो ऐसा प्रतीत होता था मानो सचमुच अल्लाह वहाँ आ गए हों। लेखक कहते हैं कि एक दिन मैंने उनसे पूछ लिया, दादा क्या आपका जो अल्लाह है, क्या आपने अल्लाह को कभी देखा है? दादा ने कहा, नहीं बबुआ, मेरी ऐसी तकदीर कहाँ, सिर्फ रसूल ही की ही उनसे बातें होती हैं। जो रसूल हैं केवल वही अल्लाह से बातें कर सकते हैं। मैंने फिर से दादाजी से प्रश्न पूछा, रसूल को क्या दाढ़ी थी? दादा ने जवाब दिया, हाँ हाँ थी ना, उनकी दाढ़ी के कुछ बाल मक्का में रखे हैं, हम अपने तीर्थ में उन बालों के भी दर्शन करते हैं। इस बात से लेखक इतने प्रभावित होते हैं कि वो कहने लगते हैं कि जब मैं बड़ा हो जाऊंगा तो मैं भी खूब लंबी दाढ़ी रखूंगा। सुभान दादा लेखक बालक की बात सुनकर मुस्कुराते हैं और उसे खेलने के लिए कहते हैं। कुछ दिनों के बाद एक दिन लेखक बैठे हुए सोच रहे थे कि मेरी माँ ने मुझे प्राप्त करने के लिए जिन जिन देवताओं की मन्नत मांगी थी उनमें से एक हुसैन साहब भी थे। नौ साल की उम्र तक मुहर्रम के दिन मुसलमान बच्चों की तरह मुझे भी ताजिया के चारों ओर रंगीन छड़ी लेकर कूदना पड़ता था, गले में गंडे पहनने पड़ते थे। मुहर्रम का दिन इतना खुशी का दिन होता था, नए कपड़े पहनकर उछल कूद करके कहाँ समय निकल जाता था पता ही नहीं चलता था। खैर मैं तो नहा धोकर तैयार होकर बैठ जाता था और सुभान दादा आते थे और मुझे कंधे पर बैठाकर अपने घर ले जाते थे। ईद पर सुभान दादा हमें नहीं भूलते थे और होली दिवाली हम उन्हें नहीं भूलते थे। होली के दिन नानी अपने हाथों से पुए और खीर परोसकर सुभान दादा को खिलाती थी। इधर लेखक भी बड़े होने लगते हैं और सुभान दादा के बेटे भी बड़े होने लगते हैं। उनके बेटे भी उन्हीं की तरह आदर सत्कार करने वाले और नेक दिल इंसान थे। उनके घर की हालत भी अब कुछ पहले से बेहतर होने लगती है। अब उनका हज जाने का सपना आखिर पूरा हो ही जाता है। लेकिन उन्हें खजूर और छुहारे की बात भूली नहीं थी जो मैंने उनसे बचपन में लाने को कहा था। जब मैं छुट्टी में शहर के स्कूल से लौटता हूँ, अपने गांव जब मैं लौटता हूँ, तब दादा ने यह सौगात यानी कि खजूर और छुहारे मेरे हाथ पर रख दिए। इन खजूर और छुहारों को हाथ में लेकर मैंने मेरी ख्वाहिश हुई कि काश मैं बच्चा हो पाता और उनके कंधों पर चढ़कर उनसे लिपटकर उनकी दाढ़ी में मैं अपनी छोटी छोटी उंगलियां घुमा पाता। लेकिन अब तो समय चल का अब वह समय कहाँ, अब तो समय ही बीत गया।
जब से दादा हज से लौटे थे तब वे अधिकतर समय नमाज पढ़ने और अल्लाह के नाम की माला फेरने में ही निकाल देते थे। सुभान दादा का एक अरमान था कि मस्जिद बनाने का, यानी कि वो एक साधारण राजमिस्त्री थे, लेकिन बार बार कहा करते थे कि अल्लाह ने चाहा तो मैं एक मस्जिद ज़रूर बनवाऊंगा। और एक दिन वह आया भी। सुभान दादा ने गांव के ही लायक एक छोटी सी मस्जिद भी बनाई। जिस दिन मस्जिद तैयार हुई उस दिन सुभान दादा ने सभी लोगों को नोता दिया। जुम्मा का दिन था, जितने भी मुसलमान थे सब ने उसमें नमाज पढ़ी थी और जितने भी हिंदू थे उनके सत्कार के लिए दादा ने हिंदू हलवाई रखा हुआ था और जिन जिन्होंने तरह तरह की मिठाइयाँ बनाई थी, यहाँ तक कि पान और इलायची का भी प्रबंध किया था। मस्जिद उद्घाटन में जो सुभान दादा ने जो आदर सत्कार किया था, ऐसी मेहमान नवाजी लोग आज तक भी नहीं भूल पाए। आगे लेखक कहते हैं कि धीरे धीरे समय बदलने लगा, मैं भी अब गांव छोड़कर शहर में रहने लगा। शहर में तो आए दिन मुसलमान और हिंदुओं के दंगे देखने को मिलते हैं। एक ही रास्ते पर हिंदू मुसलमान चलते हैं, एक ही स्कूल में बच्चे पढ़ते हैं, एक ही दफ्तर में काम कर रहे हैं, लेकिन फिर भी अचानक सबके सिर पर शैतान सवार हो जाता है। हल्ला, मारपीट, भगदड़, खून खराबा चारों ओर दिखाई देने लगा। प्रेम भाईचारे के स्थान पर घृणा, विरोध, हत्या का तांडव दिखाई देने लगा। शहरों की यह बीमारी धीरे धीरे गांव में भी घुसने लगी। गांव गाय के नाम पर मारपीट होने लगी। जो लोग जिंदगी भर कसाई खाने में अपनी गाय को बेचते रहे, आज वे एक गाय के कट जाने पर ना जाने कितनों के ही गले काटने के लिए तैयार होने लगे। पंडित और मुसलमानों के संगठन बनने लगे। हिंदू मुसलमान में फूट और कलह के बीज बोए जाने लगे। लाठियां चलने लगी, छुरे निकलने लगे, कितने ही नौजवान मारे जाने लगे, कितनों का ही घर फूक दिया गया। लेखक कहते हैं कि अचानक से खबर फैल गई कि इस साल सुभान दादा के गांव के मुसलमान भी गाय की कुर्बानी देंगे और यह कुर्बानी सुभान दादा की जो मस्जिद है जो उन्होंने गांव में बनवाई थी उसमें दी जाएगी। लेखक यह सुनकर बहुत ही अचंभित रह जाते हैं। लेखक इस बात की पुष्टि करने के लिए जब सुभान दादा के घर पहुंचते हैं तो वो क्या देखते हैं वहाँ पर कि सुभान दादा के घर के बाहर बहुत सारे मुसलमानों की भीड़ लगी हुई है और सुभान दादा चीख चीख कर कह रहे हैं कि गाय की कुर्बानी नहीं होगी, ये फालतू बातें मैं सुनने को तैयार नहीं हूँ। इस पर सभी मुसलमान कहते हैं कि कुर्बानी कुर्बानी क्यों नहीं होगी, क्या हम डर के अपना मजहब छोड़ दें? तब सुभान दादा कहते हैं कि यह मजहब नहीं है, मैं हज से आया हूँ, कुर्बान मैंने भी पढ़ी है, मैं एक मुसलमान की हैसियत के कह रहा हूँ कि गाय की कुर्बानी नहीं होने दूंगा।
गाय की कुर्बानी तभी होगी जब मेरी कुर्बानी होगी। यह कहकर सुभान दादा मस्जिद की ओर चले जाते हैं जो उन्होंने गांव में बनवाई थी। वहाँ जाकर पहले उन्होंने नमाज पढ़ी और मस्जिद की चौखट पर बैठ गए और चिल्लाकर कहने लगे, कुर्बानी के लिए मेरी लाश पर से होकर गुजरना होगा, और आंखें बंद करके वहाँ बैठ गए। उनकी आंखों से लगातार आंसू निकल रहे थे जो कि उनकी दाढ़ी को भिगो रहे थे। उन्हें देखकर लेखक कहते हैं कि सुभान दादा का शरीर उस समय ऐसा लग रहा था मानो कोई संगमरमर की मूर्ति हो। तब धीरे धीरे वहाँ लोगों का जमावड़ा लगने लगा। वहाँ खड़े सभी लोग भावुक हो जाते हैं। अब लेखक दूसरा चित्रण प्रस्तुत करते हैं कि जिसमें लेखक क्रांतिकारी गतिविधियों के चलते ही दो वर्ष से गया सेंटर जेल में है। यहाँ तो यहाँ पर लेखक कहते हैं कि मेरी रानी दो वर्ष के बाद मुझसे जेल में मिलने आती है। इतने दिन बिछड़ने के बाद मेरी रानी को जब जो सबसे पहले जो चीज़ मेरे हाथ पर रखती है वो होता है रेशम और सूत से लिपटे हुए डोरे और गंडे, और कहती है कि हुसैन साहब के गंडे हैं, इन्हें ज़रूर आप पहन लीजिएगा। रानी जानती है कि मैं नास्तिक हूँ, लेकिन इसलिए जब भी उसे मौका मिलता है तब वह खुद ही मेरे गले में गंडा डाल देती है। रानी चली गई, लेकिन वे गंडे अब भी मेरे सूटकेस में सजो कर रखे हुए हैं। लेखक यहाँ पर कहते हैं कि जब भी मैं सूटकेस खोलता हूँ, उन गंडों पर मेरी जब नज़र पड़ती है तब तब मेरी आँखों के सामने दो तस्वीरें आ खड़ी होती हैं। और वो तस्वीरें कौन कौन सी आकर खड़ी होती हैं, पहले पहली तस्वीर जो कहते हैं वो कि मेरे आंखों के सामने आती है वो है करबला की, जिसमें कुल मिलाकर बहत्तर आदमी हैं, जिसमें कि औरतें और बच्चे भी शामिल हैं। और इसके जो सरदार थे वो कौन थे? हजरत हुसैन साहब। हजरत हुसैन साहब की ये पूरी मंडली मानी जाती है। एक समय वह था जब उन्हें कूफा की गद्दी पर बिठाने के लिए बार बार आग्रह किया जाता था, लेकिन अब तो समय बदल चुका है। आज गद्दी पर बिठाने के लिए उन्हें चुल्लू भर पानी भी मिलना मुहाल हो गया है। यानी कि इतना समय बदल चुका है कि जहाँ पर कि उसको उनको गद्दी पर बिठाने के लिए आग्रह किया जाता था, आज उन्हें एक चुल्लू भर पानी भी नहीं मिलेगा उनको बिठाने के लिए। उन्हें के सामने ही फरात नदी बह रही है, लेकिन नदी के घाट घाट पर पहरे हैं, उन्हें पानी लेने नहीं दिया जा रहा है। कहा जाता है कि दुराचारी यजीद की सत्ता कबूल करो, नहीं तो प्यासे ही तड़प कर मरोगे। उनकी माँ, बहनें, बच्चे सब प्यास से तड़प रहे थे। पानी की नदी बह रही थी, लेकिन शर्त यह थी कि यजीद के हाथ पर बैत करो, यानी कि यजीद की जो सत्ता है उसे कबूल कर लो। लेकिन हज़रत हुसैन साहब इस बात के लिए सहमत नहीं थे।
वो उनका कहना ये था कि हम एक चुल्लू भर पानी में डूब मरना पसंद करेंगे, लेकिन यह नीच काम हम नहीं करेंगे। लेकिन एक तरफ बच्चे जो प्यास से तड़प रहे थे उन्हें भी प्यासा तड़पा तड़पते हुए नहीं देखा जा रहा था। इसके लिए क्या हुआ कि दोनों ही गुटों में लड़ाई होने लगी और इस लड़ाई का जो अंत हुआ वो क्या हुआ कि हजरत हुसैन और उनका पूरा काफिला उस करबला के मैदान में शहादत पा गया। बच्चों का और अबलाओं की जो चीख से सारा वातावरण थर्रा उठा था। इतनी बड़ी दर्दनाक घटना संसार के इतिहास में मिलना मुश्किल है, यानी कि वो घटना इतनी दर्दनाक थी कि अगर पूरे इतिहास को भी देखा जाए तो शायद इतनी दर्दनाक घटना मिलना मुश्किल है। और जो मुहर्रम है उसी दिन का करुणा स्मारक माना जाता है, जिसे कि संसार के कोने-कोने में हर मुसलमान बड़ी शिद्दत से मनाता है। और उसके सामने लेखक के सामने जो दूसरी तस्वीर प्रस्तुत होती है, एक पर एक तो ये कुर्बानी की तस्वीर प्रस्तुत होती है और जो दूसरी उसके सामने जो प्रस्तुत होती है तस्वीर वो थी कि लेखक की आंखों के सामने जो तस्वीर आती है वह आती है सुभान दादा की, जिसके कंधों पर चढ़कर लेखक मुहर्रम देखने जाया करते थे। उनकी चौड़ी छाती, सफ़ेद दाढ़ी, ममता भरी आंखें, शहर शहद टपकने वाले होठ, उनकी पूरी जवानी अल्लाह और काम के बीच बराबर हिस्से में बटी थी। उनके हृदय में हमेशा प्रेम की धारा बहती थी, ऐसे प्रेम की धारा जो अपने पराए सबको समान रूप से शीतल करती थी। तो अंत में लेखक कहते हैं कि मैं सिर झुकाता हूँ करबला के शहीदों के सामने और सप्रेम नमस्कार करता हूँ अपने प्यारे सुभान दादा को। तो बच्चों, यह था सुभान दादा का रेखाचित्र। मैं आशा करती हूँ कि आपको सुभान दादा का रेखाचित्र अच्छे से समझ आ गया होगा। धन्यवाद।